नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Vindhya टाइम्स में। मैं हूं आपके साथ स्वाति और हाजिर हुए मौसम की ताज़ा जानकारियों के साथ। Madhya Pradesh में अब ठंड का मौसम समाप्त होने को है, लेकिन अभी भी सुबह और रात में ठंडक बनी हुई है। तेज धूप के बाद भी सर्द हवाएं चल रही हैं, लेकिन अगले चार दिन भी Madhya Pradesh का मौसम बदला बदला नजर आएगा, क्योंकि अगले चार दिन Madhya Pradesh के कई इलाकों में बारिश भी हो सकती है, तो कुछ इलाकों में तेज आंधी भी चल सकती है। शनिवार रात में बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी और बालाघाट में बारिश आने की संभावना है। वहीं जबलपुर, ग्वालियर, सागर, रीवा और नर्मदापुरम संभाग के कई जिलों में भी बारिश का अनुमान मौसम विभाग लगा रहा है। इन सब के बीच दतिया की रात सबसे ठंडी बताई गई है। यहाँ न्यूनतम तापमान अभी भी चार दशमलव पाँच डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। वहीं ग्वालियर, जबलपुर सहित Madhya Pradesh के ग्यारह शहरों का दिन का तापमान पच्चीस डिग्री सेल्सियस से कम रहा। वहीं शुक्रवार रात को भोपाल में ग्यारह दशमलव एक, अ, डिग्री, इंदौर में तेरह दशमलव एक डिग्री, ग्वालियर में छह दशमलव दो डिग्री, जबलपुर में दस दशमलव दो डिग्री और उज्जैन में ग्यारह दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया है। वहीं दतिया, रीवा, नौगांव, खजुराहो, राजगढ़, सतना, सीधी, धार, पचमढ़ी, गुना, उमरिया, रतलाम, सागर, रायसेन, मंडला में दस डिग्री सेल्सियस से कम तापमान दर्ज किया गया है। मौसम विभाग के वैज्ञानिकों के अनुसार अगले चौबीस घंटे उत्तरी हवाएं चलेंगी, इसके बाद हवाएं पूर्वी हो जाएंगी। बंगाल की खाड़ी में नमी आना शुरू होगी और इसके कारण ही शनिवार रात से बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट में बारिश शुरू हो सकती है। फरवरी महीने का दूसरा सप्ताह शुरू हो चुका है और बसंत के दिनों की शुरुआत होने वाली है, जो संकेत दे रही हैं कि अब सर्दियां जाने वाली हैं। जल्द ही बसंत ऋतु शुरू हो जाएगी, जिसमें लोगों को तेज ठंड से राहत मिल जाएगी। बसंत ऋतु में ना ज्यादा ठंड ना ज्यादा गर्मी पड़ती है और मौसम बेहद खुशनुमा हो जाता है। इस बार Madhya Pradesh में कड़ाके की ठंड पड़ी, जिसकी वजह से Madhya Pradesh के रहवासियों को खास परेशानियों का सामना भी करना पड़ा था।